हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको मीठा खाना पसंद है ना तो व्रत हो या फिर ना हो या फिर अचानक से गेस्ट आ जाते हैं ना, तो दो से तीन चीज़ों से आप इसको बना के तैयार कर सकते हो। Bina Mawa, बिना मिल्क पाउडर, बिना चाशनी के बहुत ही मिनटों में दोनों टाइप की बर्फ़ी की रेसिपी तैयार होती है। व्रत में भी बनाइए, कभी बनाइए, दोनों ही अपने आप में बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही टेस्टी। चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं जो बना रही हूँ ना, वो संदेश बर्फ़ी बना रही हूँ, जो कि बंगाल की बहुत ही ज़्यादा फेमस मिठाई है। तो उसके लिए आधा कटोरी शक्कर लेना है और उसमें हमें डालना है दो से तीन हरी इलायची, अच्छा सा फ्लेवर के लिए। उसमें डाल देंगे हम काजू। तो एक चम्मच भर के काजू लिया तो सबको ग्राइंड कर लिया है। और आप देख सकते हैं ना, अभी शुगर पीसने के बाद एक कटोरी पूरी हो गई है। तो हमें पूरी शुगर का यूज़ नहीं करना है, जितना हमें मीठा पसंद होगा हम उतना ही यूज़ करेंगे। अब जो बंगाल की संदेश बर्फ़ी होती है ना, वो छेने से बनती है, बट मैं आज इसको पनीर से बनाने वाली हूँ। बहुत ही क्विक बन जाती है और पनीर तो व्रत में भी चलता है, तो आप व्रत में भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी ये दो टाइप की मिठाइयाँ हैं जिनको मेहनत नहीं करना है और झटपट कोई मिठाई बनानी है ना, तो ये मिठाई बना के देखिए, मुंह में जाते ही घुल जाती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसको बढ़िया से ऐसे हाथों से मसल लीजिए, नहीं तो आप ग्रेट भी कर सकते हैं, आपको जैसा भी सुटेबल हो। हमने हाथों से ही रफली इसको इस तरीके से तोड़ लिया है, वो क्योंकि हम इसको ग्राइंडिंग जार में पीसने वाले हैं, तो ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे हाथों से मोटा मोटा तोड़ लीजिए। उसके बाद हमें डालना है इसको ग्राइंडिंग जार में और बढ़िया सा इसका पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बना के मैंने रख लिया है। तो आप कोई भी आप ऐसे कटोरी ले लीजिए या ऐसा मोल्ड ले लीजिए, मेरे पास ये रखा था, मैंने ये ले लिया। हल्का सा ग्रीस कर लेंगे हम घी से, बटर पेपर लगा के। और ये हमारा पनीर है, पनीर बहुत अच्छे से ये देखिए बिल्कुल मक्खन जैसे पीस के तैयार हो गया है। तो बस हम इसको बनाते हैं। अब हमें जितना मीठा पसंद है ना उतना हम शुगर डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर तीन से चार साढ़े चम्मच ही साढ़े तीन चम्मच ही शुगर डालूंगी। आप चाहे तो पूरा डाल दीजिए, बट इतना शुगर बिल्कुल परफेक्ट है। आपको और लगे तो आप डाल सकते हैं, बाकी शुगर को आप किसी और चीज़ में यूज़ कर लीजिएगा। अब क्या करना है, आपको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करोगे ना इसकी कंसिस्टेंसी पूरी लू-, लूज हो जाएगी। आप देखोगे सेमी थिक कंसिस्टेंसी का हो जाएगा ये पूरा, ये देख रहे हैं ना। बस अब आपको क्या करना है, इसको ना एक बड़े से पैन में ट्रांसफ़र करना है और गैस में चढ़ा के इसको लो फ्लेम में हमें कुक करते रहना है। आप कुक करते करते देखोगे ना ये बिल्कुल बढ़िया सा क्रीमी फॉर्म में आ चुका है और थोड़ी देर में ना ये अपने आप ही शेप होल्ड करने लग जाएगा थोड़ी देर में। और आप देख सकते हैं ना कितना बढ़िया ये एक जगह डो जैसा बन गया है। तो हमें बस इसको क्या करना है, हल्का सा ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद एक उसी हम जो ये मोल्ड था इसमें सेट कर लेंगे डालकर। आप देख रहे हो ना, मोल्ड नहीं है तो आप किसी में भी सेट कर सकते हो, तो कम है तो मैं इसको आधा आधा सेट कर रही हूँ। और सेट करने के बाद बस हमको इसको क्या करना है, ट्वेंटी मिनट के लिए केवल रेस्ट करने के लिए फ्रिज में रख देना है। गर्मी हो तो फ्रिज में ज़रूर रखें, नहीं तो ठंडी में अगर आप बना रहे हैं तो रूम टेम्परेचर में भी सेट कर सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। मैं इसको कट करके आपको दिखाने वाली हूँ। बहुत ईजिली ये निकल जाता है। तो आप प्लेट ले लीजिए ऐसे ही, जिसमें इस तरीके से निकालेंगे तो बटर पेपर बहुत आसानी से निकल जाता है। और इसको पीसेस में आप अपने हिसाब से कट कर लीजिए।
और इतनी ज़्यादा माउथ मेल्टिंग है ना, इतनी सॉफ्ट है कि आप इसको तोड़ोगे ना, क्योंकि पनीर की बर्फ़ी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो संदेश बर्फ़ी जो होती है ना, बिल्कुल इसी तरीके का उसका टेस्ट आता है, बट उसको छेना से बनाते हैं। आप इस इसको ज़रूर ट्राई करें, आपको बिल्कुल वही टेस्ट मिलेगा जो कि बंगाल की संदेश बर्फ़ी का रहता है। बहुत ही टेस्टी। इसको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, इतना स्मूथ है ये, बहुत ही आसानी से टूट जाती है, सभी को बड़ी पसंद आती है। इसको बना के आप आराम से एक हफ्ते तक एयरटाइट कंटेनर में रख सकते हो। मेहमान आते हैं या navratri में आप इसको बनाइए, अगर आपको बहुत ही क्विक टाइम में कोई मिठाई बनानी पसंद आएगी। अब दूसरी मिठाई हम बनाने वाले हैं, ये है हमारी नारियल और suji ki mithai, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है और जिसको हम व्रत में भी खा सकते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने क्या किया है, आधा कटोरी Desiccated Coconut होता है ना, वो लेना है और इसमें हमें डालना है एक बोल भर के मिल्क। तो क्या होता है, जब हम Desiccated Coconut में मिल्क को डालते हैं ना, तो जब उसको थोड़ी देर हम रेस्ट करने रखेंगे, साथ में एक चम्मच काजू डालेंगे, उसको मिक्स करके हम सिर्फ 10 मिनट के लिए रेस्ट करेंगे। इससे क्या होगा, जो उसका टेक्सचर आएगा ना, बिल्कुल मलाई वाला आएगा, क्योंकि इसमें बढ़िया सा फूल जाएगा। अब मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ले ली है, आधा कटोरी, ठीक है। जितनी मैंने Desiccated Coconut लिया था उतना ही सूजी लिया है। बारीक हो या मोटी हो, उसको आपको ग्राइंड ज़रूर करना है, क्योंकि हमें बिल्कुल वैसा ही टेक्सचर चाहिए, बिल्कुल क्रीमी मलाई वाला। तो हमने इसको अच्छे से क्या किया है, पीस लिया। तो पीसने से वो ऐसा लगेगा ही नहीं कि suji ki mithai है। उसके बाद मैंने ये दूध और नारियल को जिस तरीके से सोख करके रखा था ना, इसको बस ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया सा स्मूथ क्या करना है, पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए, अब इस तरीके से जब आप बनाओगे ना ये मिठाई, तो उसका जो टेस्ट आता है ना, बिल्कुल आपको नहीं लगेगा कि आप suji ki mithai बना रहे हो। 2 से 3 चम्मच घी लेना है। और सॉरी, मेरे पास पैन नहीं था जब मैं ये वीडियो बना रही थी, तो मैंने ये वाला पैन यूज़ कर लिया है, बट मैं नया पैन ख़रीद रही हूँ, तो अभी प्लीज़ तब तक के लिए सॉरी। अब हमें क्या करना है, बस में सूजी डालना है और सूजी को डालकर हमें अच्छे से लो फ्लेम में रोस्ट करना है। थोड़ी देर बाद देखोगे इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, लेकिन क्या होगा, अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी और बहुत ही बढ़िया सा ये भून भी जाएगा। देख रहे हैं ना, घी के वजह से बिल्कुल ये सूजी फूल गई है, फूली फूली दिख रही है। तो अब हमें क्या करना है, हमें शक्कर डाल देना है। तो मैंने आधा कटोरी शक्कर डाल दिया है। इसको भी बढ़िया से चलाएंगे ना, तो ये देखिए सूजी इसके साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगी और मेल्ट हो जाएगी। बस नारियल और दूध का मिक्सचर डाल देंगे, उसको पकाते पकाते अब देखो कि ये भी बिल्कुल होल्ड कर लेगा शेप को अपने। तो क्रीमी देख रहे हो ना, लग रही है क्या सूजी की बर्फ़ी है। बहुत ही टेस्टी लगती है क्योंकि इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। पैन छोड़ दिया, लास्ट में इलायची पाउडर डालेंगे। दोनों ही बर्फ़ी पेड़ा आप जो भी बोलें इतनी टेस्टी बनती है ना, मैं सही बता रही हूँ, बहुत पसंद आती है सभी को। तो बस मैंने इसको हल्का सा क्या करना है, ठंडा कर लिया है पहले। जैसे ही हल्का सा ठंडा हो जाता है, इसको हम हाथों से अच्छे से टच कर सकते हैं। तो बस आपको ऐसे लेना है और डायरेक्ट आप इसकी बॉल बना लीजिए, पेड़ा बना लीजिए। पर मैंने क्या किया है, इसको गोल गोल बना के बीच में मैंने स्टफिंग के लिए थोड़े से किशमिश रखी है, इससे ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये पूरा ऑप्शनल है, मैंने अपनी तरफ से ऐसे किशमिश रखा था बीच में। आपको नहीं रखना है तो आप इसको ऐसे ही नॉर्मल बना सकते हैं, तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। बट हाँ, अब इसको आपको क्या करना है कि Desiccated Coconut से ना कोट ज़रूर करना है, क्योंकि जो सूजी में जो भी मॉइस्चर है ना वो Desiccated Coconut जो है ना वो एब्जॉर्ब कर लेता है। अब आप इसको इस तरीके से बना के आराम से एक हफ्ते फ्रिज में रखोगे ना तो अभी मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी, बहुत सॉफ्ट लगेगी। पर आप जिसको जैसे एयर टाइट कंटेनर में रखोगे ना फ्रिज में, ये इतनी बढ़िया खाने लायक हो जाती है, बिल्कुल मॉइस्चर पूरा चला जाता है, बिल्कुल बढ़िया से टेस्टी सी बनती है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ग्रीन फूड कलर लेना है, पिस्ता लेना है, उसे आपको गार्निश करना है। और ये देखिए बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी सी आपकी ये नारियल सूजी की बर्फ़ी। दोनों ही बर्फ़ी आपको कैसी लगी, आपको पसंद आए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय, thanks for watching.